Hello guys, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सभी? तो देखिए, मेरा सारा काम जो है वो पड़ा हुआ है, तो हम फटाफट से काम निपटा लिए हैं और अभी का जो टाइम है वो बज रहे हैं सात। और मैं आज बनाने वाली हूँ बहुत ही बढ़िया पकोड़ा, वो भी Hara Dhaniya Ka Pakoda. आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो देखिए, मैं ना मतलब हस्बैंड आ गए हैं और उन्होंने ढेर सारा धनिया लेकर आए हुए हैं। तो मैंने ढेर सारी धनिया जो है अच्छी तरह धो लिया है और उसे बारीक बारीक कट कर दिया है और साथ ही मैंने दो हरी मिर्ची भी ले लिया है। तो हम बनाएंगे Hara Dhaniya Ka Pakoda. तो देखिए मैं कैसे बनाती हूँ और इसकी जो रेसिपी है मैं आपको फुल रेसिपी देने वाली हूँ, तो ध्यान से देखिएगा। तो मैंने ले लिया है बेसन, एक कटोरे के हिसाब से मैंने बेसन लिया है और ढेर सारा धनिया जो है उसमें मैंने ऐड कर दिया हुआ है। मिर्ची मैं अभी नहीं ऐड करूँगी क्योंकि आदित्य बिल्कुल भी नहीं खाएगा। तो एक बैच जब रेडी हो जाएगा उसके बाद ही मैं मिर्ची ऐड करूँगी। तो यहाँ पर मैंने ड्राई मसाले ले लिए, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर और स्वाद अनुसार जो है नमक ले लिया है। उसके बाद हम इसे मिला लेंगे थोड़ा सा। उसके बाद क्या करेंगे, हम लोग जो खाने का सोडा होता है ना वो ऐड करेंगे। तो देखिए मैंने थोड़ा सा खाने का जो सोडा है उसे ऐड किया हुआ है और यहाँ पर ना अच्छी तरह मिलाएंगे थोड़ी थोड़ी पानी डालकर। तो ये कांटे वाले चम्मच से तो अच्छी तरह, तो मैंने क्या किया, इसे अपने हाथों से अच्छी तरह मिक्स कर लिया है। हमारा जो पकौड़ा का जो बैटर है वो बिल्कुल रेडी है। तो हम इसे थोड़ा सा और मिलाएंगे, उसके बाद जो है गर्मा गर्म मतलब छान लेंगे। तो देखिए हमारा बैटर बिल्कुल रेडी है। तो यहाँ पर मैं बेबी का ना दूध भी आ, मतलब तैयार करके रख लेती हूँ क्योंकि मुझे जल्दी ही गर्म करना है। तो फ़िलहाल तो मैं दूध का जो बर्तन है उसे साइड में रख दूँगी और एक साइड में जो है चाय रख दूँगी और एक साइड जो है पकोड़े छानूँगी। तो कल की जो वीडियो है आप लोग तक लेट पहुँची क्योंकि हुआ ये कि अपलोड ही नहीं हुआ पूरी रात, मतलब एक बजे रात तक ना हम लोग जगे थे अपलोड करने के लिए, लेकिन अपलोड नहीं हुआ। तो उसे मैं मतलब हस्बैंड चार बजे उठे थे ना, तो वो देखे थे, चेक किए थे, फिर भी अपलोड नहीं हुआ था। पता नहीं क्यों ऐसा हो जाता है, कभी-कभी वीडियो जो है वो अपलोड नहीं हो पाता है, कभी-कभी ऐसा हो ही जाता है। तो सुबह ना उसे मतलब हस्बैंड ने जो है अपलोड कर दिया था, तो इस कारण से जो है आपको कल का जो वीडियो है आज लेट मिला होगा। तो आपको मैंने रीज़न बता ही दिया है कि क्या रीज़न था। तो ऐसा हो जाता है कभी-कभी नेटवर्क वगैरह टावर वगैरह नहीं होता है तो वीडियो अपलोड होना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। पूरी मेहनत में ना पानी फिर गई थी मेरी। तो जब ऐसा कुछ होता है ना तो दिमाग बिल्कुल भी ख़राब हो जाता है, बहुत ही ख़राब हो गया था दिमाग। उसके बाद हमने कढ़ाई को गर्म कर लिया है, उसमें ऑयल ले लिया है और एक साइड जो है चाय बन रही है हमारी।
तो मैं पहला बैच बनाऊँगी आदित्य के लिए बिना मिर्ची वाली। तो हम लोग क्या करते हैं, पूरे दिन ना मेहनत करते हैं वीडियो एडिट करने में। और इतना लंबा टाइम चला जाता है कि आप सबको मतलब पता ही होगा, जो कोई भी मतलब वीडियोस बनाते हैं, यूट्यूबर जो भी है, उनको तो पता ही होगा कि कितना मेहनत लगता है ये सब करने में। और उसके बाद जो वो अपलोड नहीं होता है तो काफ़ी दिमाग ख़राब हो जाता है, बिल्कुल भी मतलब दिमाग जो है ना वो ब्लैक हो जाती है। तो कल तो हम लोग थके हारे थे, उसके बाद भी हमने बहुत मेहनत किया, फिर भी जो है हमारी मेहनत में पानी फिर गई। वीडियो अपलोड ना हुई ना तो दिमाग जो बहुत ज़्यादा ही मतलब ख़राब हो गया था। तो देखिए यहाँ पर हमारा जो एक बैच है वो बिल्कुल रेडी है, तो मैं निकाल लूँगी और आदित्य को दे दूँगी, तो आदित्य खा लेगा। इसके बाद जो है मैं इसमें ना मतलब हमारा जो बैटर है उसमें ना हम मिर्ची ऐड कर देंगे। तो मैंने हमारा जो बैटर बचा था उसमें मिर्ची वगैरह ऐड कर लेंगे। उसके देखिए हमारा मतलब हरा धनिया का जो पकौड़ा है कितना बढ़िया सुंदर बन के रेडी हुआ है। तो इस वाले बैच में ना मैंने मतलब मिर्ची वगैरह ऐड कर लिए हैं और मैं इसे छान रही हूँ। और साथ ही हमारी चाय बिल्कुल रेडी है। जैसे पकौड़े निकलेंगे मैं चाय छान कर जो है हस्बैंड को दे दूँगी। तो गाइस हम लोग कल पिकनिक मनाने गए थे। हम लोगों को, हम लोगों को ना बहुत ही मज़ा आया, बहुत हम लोगों ने एंजॉय किया, बहुत मज़ा आया। दिमाग ख़राब तब हुई जब वीडियो अपलोड नहीं हुआ। तो अब छोड़ते हैं ये बातें, ख़त्म करते हैं इस बातों को। तो देखिए हमारा दूसरा बैच भी रेडी है, तो हम चाय को छान लेंगे, उसके बाद हस्बैंड को दे देंगे। गरम गरम चाय हमारी छन रही है। मैं चाय वगैरह नहीं पीती हूँ, सिर्फ एक कप बनता है हस्बैंड के लिए, क्योंकि उनको तो चाय चाहिए। देखिए हमारा चाय और पकौड़ा रेडी है, है ना बढ़िया, मज़ा आ गया ना। यहाँ पे आदित्य बहुत मज़ाक करके खा रहा है और सॉस वगैरह लेके खा रहा है, उसे बहुत पसंद आया पकौड़े। और इसने क्या किया ना, बाद में मिर्ची वाले पकौड़े भी खा लिए थे आदित्य ने, मतलब मिर्ची ना बिल्कुल भी तीखी नहीं थी। तो यहाँ पे इन लोगों का चाय पानी हो रहा है और यहीं पे मैं करूँगी वीडियो का एंड। तो बाय।